खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
न जाने कांग्रेसियों को क्या हो गया। बड़े बड़े नेता ऐसे बयान दे रहे हैं जो न सिर्फ देश हित के खिलाफ है बल्कि आग में घी डालने जैसा है। कश्मीरियों को उकसाने का काम कांग्रेस के छुटभैया नेता नहीं कर रहे हैं, बल्कि राहुल गांधी, पी चिदंबरम, गुलाम नबी आजाद, मणिशंकर अय्यर, इन जैसे बड़े नेता अपनी सियासत को चमकाने के लिए ऐसा कर रहे हैं, देश हित के खिलवाड़ काम कर रहे हैं। इन नेताओं की बेचैनी इसलिए भी बढ़ रही है क्योंकि अनुच्छेद 370 हटने के बाद कश्मीर में शांति है और घाटी में अमन चैन है। तो क्यों ना यह माना जाए कि यह देश हित से खिलवाड़ है, जिस तरीके के बयान इन नेताओं ने दिए हैं, पी चिदंबरम से लेकर तमाम नेताओं ने। jammu kashmir से अनुच्छेद 370 हटाने को लेकर कांग्रेस के बड़े नेता और पूर्व गृह मंत्री पी चिदंबरम ने हिंदू मुस्लिम वाला एंगल दे दिया। चिदंबरम ने यह कह दिया कि jammu kashmir अगर हिंदू बहुल होता तो बीजेपी अनुच्छेद 370 नहीं हटाती, मुस्लिम बहुल होने की वजह से jammu kashmir से अनुच्छेद 370 हटाया गया। तो पी चिदंबरम ये एक थ्योरी लेकर सामने आ चुके हैं। ये देखिए क्या कहा गया है पी चिदंबरम की तरफ से, बीजेपी विशेष राज्य का दर्जा नहीं छीनती अगर jammu kashmir हिंदू बहुल राज्य होता। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यह मुस्लिम बहुल राज्य है। बीजेपी ने बाहुबल के दम पर अनुच्छेद 370 हटा दिया। देश के 70 साल के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया हो। आज jammu kashmir को एक नगर पालिका की तरह बना दिया गया, यह कहना पी चिदंबरम का। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर इसमें हिंदू मुस्लिम एंगल कहां से ढूंढ लाए चिदंबरम? तो कांग्रेस के नेताओं के जो बयान आ रहे हैं वाकई में बहुत चौंकाने वाले। और ना सिर्फ पी चिदंबरम बल्कि मणिशंकर अय्यर, जो कि पहले भी विवाद विवादों में रहे बयानों की वजह से, एक बार फिर jammu kashmir को लेकर उन्होंने ऐसी बात कह दी है जिससे कई गंभीर सवाल खड़े हो गए हैं। अपने विवादित बयानों के लिए बदनाम मणिशंकर अय्यर ने सरकार के फैसले पर विवादित बयान दिया है। jammu kashmir के संदर्भ में उनका यह बयान है। मणिशंकर अय्यर ने अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस में एक लेख लिखा है, नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने हमारी उत्तरी सीमा पर jammu kashmir को फिलिस्तीन बना दिया। मोदी शाह ने अपने गुरु बेंजामिन नेतन्याहू और मेनकम बेग से काफी कुछ सीखा है। उन्होंने सीखा है कि कैसे कश्मीरियों की स्वतंत्रता, गरिमा और आत्मसम्मान को रौंदना है, जैसे फिलिस्तीन में इजराइल ने रौंदा। मोदी शाह ने कश्मीरियों के बच्चों को राइफल और पैलेट गन की नोक पर रखकर इस वादे के साथ जबरदस्ती एकीकरण किया कि वो कश्मीरियों का विकास करेंगे।